जदो हिंदुस्तान दे राजिवी गोर्यान दे जुतियां चाड़ दी सी, ओदो इंग्लैंड दे मलिका उस्ता पानी पर दी सी आओ आज दुनिया दे महा नक्षाकार इमार्ट साज पाईराम सिंग दी जिन्दीच गेड़ा कर दे हां सच्चिकाल में गुर्दीप कार गरेवाल प्रोग्राम सिर्नावांच तड़ा स्वागते आज तो सवासो साल पहलान जो दो इंग्लैंड गया ता इमार्ट साजीदियां कुंडियां खोल दे उस्ते कारना में वेख की गोरे उसनों सिजदा करन तक जांदे सन खालसा कालेज दी शांदर इमार्थ उस्ते ही सुपनेंदा नक्ष है मियू स्कूल आफ आर्ट्स लहॉर जिसनों अजकल नैशनल कालेज आफ आर्ट के हजंद है उसता प्रिंसिपल भी उसनों सर कहके बलोंदा सी नैशनल कालेज आफ आर्ट दे वद्यार्थी रहे प्रवेज वंदाल अतिसाजिता वंदाल ने इस महान मनुकदियां वडियाईयानों लोकां तक पहुचौनली किताब लिखी जिसना नाम है दीराज लहौर एंड पाई राम सिंग राम सिंग ने बकिंगम महल नहीं सुगों असबर्न महल दा दरबार हाल त्यार किता दुनिया पर दे अखवाना मिच इश्टिहार देके डिजाइन मंगे गए ते जेडा पास होया ओ तीस साल दे राम सिंग दा सी मलका ने उसनु शाही खाने ते बुलाया इंगलेंड दे ओन्रेडी शेहरियत दिती मलका ने उसते रहल दी वक्री रहाइशते इंतसाम कीता स्टाफ नु केहा गया कि पाई राम सिंग दी रहाइशते नेडे तंबाको दी मुश्क नहीं ओनी चाहिदी ते खाने बीच सिंग, मुन्शी अग्दुलकरीम, अतिपाई राम सिंग, तिनने दस्तार तरी राम सिंग दे जनम बटाडा ने रसूलपुर पिंड दे रामगडिय प्रवार दे इक कर 1 अगस्त 1888 जा विच होया दासमी तक दी मुडली विद्या मिश्कूल अमरिच सर तो प्रापत किती स्कूल दे अंग्रेज अध्यापका ने उस दे जहीन दिमाग दी पिशान किती ते उसनो क्या कि में उ स्कूल आफ आर्ट्स विच दाखला लवे पिंडचाड के पिता अमरिच सर चील मंडी विच दुकान खरीद के कारुबार करन लगगा लहार आर्ट्स स्कूल दा एक मास्टर हारवे अमरिच सर अंधा जान दा रंदा सी जन्वरी 1844 विच ओ राम सिंग नू लहार ले गया पहली स्कूल रिपोर्ट विच प्रिंसिपल किपलिंग ने लिख्या कि राम सिंग वड़ा इमार्थ साज बनेंगा अमरिच सर दे डी सी दी मेम साल दा प्यानों खराब हो गया उस दी पालडी जोदो मिस्री लबबन लगे ता गुणा 16 साल दे राम सिंग ते पया प्रिंसिपल किपलिंग नो आख के ओव द्यार्थिया नो अपनी पिता दे कारखाने वेच ले जाके ट्रेनिंग दन्दा सी जदी कामनार उस नो इन्ना प्यार सी कि जोदो 1913 मेच मियू स्कूल दे प्रिंसिपल वजो सेवा मुक्त होया तो उसने चील मंडी विच अपना पिता पुर्खी कारोबार शुरू किता किपलिंग ने सरकार नो मनालया के मियू स्कूल दे अपनी इमार्थ होनी चाहिदी है राम सिंग नो कहा गया के ओ इमार्थ दा डिजाइन त्यार करे डिजाइन त्यार करके सरकार कोल मंजूरी वास्ते पिज्या गया जवाव आया कि जी हो जया नक्षा बनाया गया है खर्चा बहुत आवेगा साधी कुल तो हन्नू देन वास्ते सिर्फ संती हजार रुपए हन राम सिंग ने किपलिंग नू कहा कि सरकार नू लिखो कि जिनने पैसे ने दे दियो पर नक्षा ओही पास करो जो सी त्यार किता है 6 साल दी ट्रेनिंग पूरी होन ते राम सिंग नू एक अपरेल 1883 दे दिन एसे स्कूल वीच असिस्टेंट मास्टर दी नौकरी दिते गई वदेशन तो काम दा पहला आडर मलिका दे शहजादे इंगलेंड दे ड्यूक अते डचैस ता आया ओनने दे बिलीड दे कमरेनू लगकर दी नकासी ना शिंगारना सी 1884 दियां सर्दियां वेच ए जोडी डिजाइन वेखन म्यू स्कूल आई अती डिजाइन वेख के गदगद हो गई केवल कंदा वास ते 208 पैनल त्यार किते दो पैनलां उपर उस्ताद्दां दे ना लिखी होई हन जे एल किपलिंग प्रिंसिपल 1885-1887 ते राम सिंग मास्टर म्यू स्कूल आफ आर्ट्स 1885-1887 ए सारे 1888 विच इंगलैंड पे जी गए चोदे मलिका ने डियूक सहजादे दा बिलेड रूम वेख्या तो उसने फैसला किता कि एही कलाकार उस दा सर्दियां दा असबर्न महल शिंगार नगे अठारो सुन अभी विच कि प्लिंग चुटिया मना इंगलैंड गया मलका ने बुला कि इच्छा दसी राम सिंग वलो शर्ता कि प्लिंग ने तै कितिया सौ पॉंट सफर खच पंच पॉंट हफ्टा तनका महल नेडे मुटरी हाईश वाव, लुट अग इस 94% of people believe company culture is important to an organization's success frankly I have no idea what the other 6% are thinking you know usually when राम सिंग समुंदरी जहाज थे पैरस किया पैरस तो रेल गर्डी फड़के लंडन कुछ दिन किपलिंग को रहा अते फेर असबरन पुझ गया जिथे मलका उडीक रही सी मिहिन्यवाद वापस ओर लगया तक कारिगर क्यान लगे कि राम सिंग दी गैरहाजरी वेच काम नहीं हो सकदा डेड साल होर लगया 81 मार्च 1893 मिनों दरबार हाल त्यार हो गया एहाल बी फुट उच्चा सी दरबार हाल तो बाद फरनीचर त्यार करना सी लंबा डाइनिंग टेबल तिछती कुरसिया कांदे देनाल सोफे साइड टेबल राम सिंग ने कहा कि मैं दो कुरसियां बनावाँगा बाकी उसे तरह तुसी त्यार करो मलका जोदो दरवार हाल विच जान दा फैसला कर दी ता पहला पार्ती लिवास पैन दी पूरा काम 9893 विच मुकमल होया इस तुरान राम सिंग अपने मुंडे दे पोगते भी न जा सके या जोदो दिरवार हाल बन गया तो योरुप दे अखवाराने पहले पनने ते राम सिंग दी तस्वीरा शापियां मलका ने दस्थकत करके अपनी पेंटिंग अते सोने ता पैन केस दिता आस्ट्रियन आर्टिस्ट पासो राम सिंग दी पेंटिंग बनवाई जोदो गेटवलों दर्वार हाल वीच दाखल होई है ता सब तो पहलन राम सिंग दी तस्वीर दिस दिया प्रिंसिपल किपलिंग जोदो किसे ना राम सिंग वारी गल करदा ता अपना वाक इन शब्दान अड़ शुरू करदा साड़ा सब्तो स्याना अनक्षकार पाई राम सिंग सर पंजाव चीफ्स कालेज लहोर, फिरोजपुर्दा मिन्सिपल हाल ती दफ्तर लेडी एचिसन हस्पतार लहोर, नवा अजायवकर लहोर, खाल्चा कालेज लेडी लाइल होम लहोर, अलबेर विक्टर हस्पतार लहोर, सरकारी कालेज लहोर दा हॉस्टल, अम्रिसर दा मुनसिफ कोट, राम सिंग दे हत्थान दी शोदे कवाने जो देवी कोई अम्रिसर जाके सडक तो लंग दा, खाल्चा कालेज दी शाकार इमार्त नू वेखता, ता बिस्मात दी हालत विच वेखता ही रेंदा इस शाकार दी सिर्जन वी, राम सिंग दे हत्थानाण होई सी खाल्चा कालेज दा ने पत्थर पंच मार्च 1892 नू रख्या गया होड साब ब्योंतवंदी हो गई, पर आखरी फैसला पाई राम सिंग दे डिजाइन नाड होना सी ओ खता राही सुझा अपेश दा रेंदा, पर असल काम ओधु शुरू होया ज़दों 1893 विच इंग्लैंड तो परते या 1912 अते 13 विच राम सिंग ने इसलामिया कालेज पिशावर बनाया अते बाच खाल्चा कालेज गुजरावाला शिमलेस थे तो वाइसराय पवन्दी सजावटवास दे सुनेही ओंदे रेंदे कम इना वाद गया कि उसने राम सिंग M.V.O.S. नाम दी कंपणी रेजिस्टर करवाई ललित महल मैसूर दी शत्तदा डिजाइन परनाण दे नार नार उसने पट्याला, मलेर कोटला, नाबा, बहावलपुर, जमु कश्मी र्यास्तान दे महल शिंगारे दर्वार साहिब दे स्रोवर्ट चे शिर्दालुआं दे डुबण निया कटनावा नो रूप कर ली, स्रोवर्ट दे अंदर ले पासे पत्थर दी जाली लगवाई सारा गड़ी ते शिहीदां दे याद विच अमरिच सर अति फिरोजपूर दे गुर्दवारे डिजाइन किते अमरिच सर वाड़ा गुर्दवारा चार कुना, फिरोजपूर वाड़ा अठ कुना है 1806 विच इंडो केलोनियल नुमाईश लंडन, 1888 गलासगो विच, 1898 विच बंबे विच कलादियां नुमाईशां लगियां जिते पार्त दी नुमाईंदगी राम सिंग ने किती दिल्ली विखे 1903 विच राम सिंग दियां लकड़ दियां खुणियां वस्तुआं 10,000 रुपए विच विच विखियां अडवर्ड अठमेंदी ताजपोशी दा जिशन मनौली 1905 विच दिल्ली दरवार होना तै होया इस विच लगणवाडी नुमाईशता प्रवंद राम सिंग नू सौंपया गया उसते कमत खोशों के वाईस राय ने केसरे हिंददा खिताब दिता 1907 विच सरदार साहिब ते 1911 विच सरदार बहादर दे खिताब मिले गोरे वाईस प्रिंसिपल नू 500 रुपय में ही नतनखा मिल दी सी जोदो राम सिंग लगगा ता उसनू 60 रुपय में ही नेते रख्या गया उधो पार्तियान नू गोरे यां दे बराबर तनखा नहीं दित्ती जान दी सी एक साल कार्जकारी प्रिंसिपल वजो काम करें तो बाद जुदो प्रिंसिपल दे आडर ना मिले ता उसने लेफ्टिनेंट गवर्नर नू चिठी लिखी अंग्रेजा नालो मेरी चमनी दा रंग वखरा जरूर है गुणा विच कोई काट नहीं इस कूल दा प्रिंसिपल होंडी मेरी विच की नुक्स है पार्त दा मर्चुका आठ में असबर्न महल विच सुर्जीत करके आया हां मेन्नू तो हाड़ेवाल तकना पैरे हां मिस्टर किपलिंग नू अजे ही कोई दिकत नहीं आई इस कुत्पड़े दा सामना मिन्नू मेरी चमडी दे रांगकार्न करना पैरे हा इस चिठी सद का 25 स्तंबर 1910 नू प्रिंसिपल दे आडर मिले 38 साल सेवा ने बागे 55 साल दी उम्रे अक्तूबर 1913 नू रिटायर होया उस दी थांते लियूनल हीथ नियुक्त होया उसने अपनी सलाना रिपोर्ट वेच लिख्या प्रिंसिपल सरदार बहादर राम सिंग अक्तूबर 1913 वेच सेवा मुक्त हो गए ओ इस स्कूल दे पहले वद्यार्थी सान जो एठे ही मास्टर बणे अते प्रिंसिपल दे आदे तक पुझे ओना दिये शांदार प्राप्तिया पाड़िया नू रा दिखाउंदिया रैन गिया राम सिंग दे पंच पुत्तर ते दोतिया सन चौथा पुत्तर सुख्चरन मियू स्कूल वेच पड़िया अते अमरेच सर्था मिशुहूर चित्रकार बणेया दूजय सरदार सुलखंड सिंग इंचनीरिंग कारके ग्लास गो चले आ गया साब तो बड़ा मखंड सिंग पितानाल काम करदा 1906 अपने तीदेकर दिल्ली विखे पाई राम सिंग दा धिहान थोया So I've got my essay written, and I've been working on it for about a week So now I'm going to show you how I use Grammarly to edit Okay, so here's my essay, and I'm going to click through Grammarly suggestions in the right panel Your sentence may be unclear or hard to follow. Consider rephrasing That's true. This is much better You know, I didn't know my writing contained so many run-on sentences Until I started using Grammarly Okay, this paragraph may be too long. Consider starting a new one here It is too long And that is the perfect spot to break it up Let's add a comma here You know, affect and effect always get me Okay, so now we're done editing, and now it's time to check for plagiarism And it looks like I forgot to add a citation here It's good looking out You know Grammarly gives me peace of mind when I'm writing But what I like more is that it's also teaching me how to write and communicate better So if you're a student, you're gonna be happy you got Grammarly This incredible dental device is giving peace of mind for just 127 Canadian dollar Dentists are calling it the next best thing to an in-office visit Its high-tech tartar scraper spins up to 12,000 जुदु निपोली इंदी फौच हार गे वाहिगर जी का खालसा वाहिगर जी की फते मैं तोडी होस्त नेलम कोरत मैं TV84 दे सारी दर्शकाँ दे दिली स्वागत कर दियाँ प्रोग्राम सचो सच वेच जड़े इस प्रोग्राम नूँ देशां वदेशां में बैठके देखते सो रहेने हाक साच दिया वाजने बलंद करने मारे डाक्टर अमर जी तुनी रुजाना नी तरह स्टूडिय वेच मेरना शामल ने आउना मिलके प्रोग्राम दे शुरुआद कर दिया जी डर सब वाहि गुर्जी का काल साथ वाहि गुर्जी की फत्ते जी डर सब तोड़ा निगा स्वागत है प्रोग्राम सच्छो साच वेच है बहत शुक्रिया जी डर सब आज 23 दिसंबर 2016 पो नानक शाही समत 508 तालिदा देन ए ते डर सब प्रोग्राम दे शुरू वेच्छ तुसी आज दियां केड़ी हैं विचार चर्चा माँ सारी दर्शकना सानिये करें जा रहे हैं देखो आज शुक्रवार है इस हफ़ते दाखी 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 दाप्रोग्राम और असी कोशिश कर दें कि फ्राइडे असी किसे ने किसे इतिहासिक परस्पेक्टिव तो जहां कोई ओ चैप्टर जड़ा हूं तक बहुता जेस पारे चर्चा नहीं हूं दी जहां जेना नो तुसी गवाचे हीरो कह सकते हूं उन्हादा जिकर करिये जे और अज दे इस ओपनिंग सेग्मेंट दे गफलत दे विच है साड़ी पंजाब दी तरती ने क्यों जे हर फील्ड दे विच अग्ये वदन वाले जड़े ने लोग पैदा किते परसी के में बेकदरें असी जड़ा इतिहास है पहला कुछ आप कार सेवा दे ना थले इतिहास से ता गुर्दवार यां दी और जिनने बड़े उनीक क्योंकि जड़ोज सिंग कर दे cáls कर दे बहुत सारव हैं नो इसी मार्शल रेस कह के सिर्फ ते सिर्फ अपने स्पाई होण दाई जड़ा है ओ ऊ गालनो अग लोग प्धोड़ें जयां जड़ोज नों असी किसानी दी गाल लोग biggest इसई वांने पोखजड़ी है दूर कीती टेड़ पर रहा देश वासियां दा था इदर उदर योजे पार्ट ने लेकिन एक ऐसा फील्ड जेसने विच आर्कीटेक्ट खासता और थे जेसने विच किस हद तक जा के गुरू के लाल ने पाहिराम सिंग जनादाना अक्सर और ये ना जो तुमें पहली वार भी सुने हैं साड़े साइड दे पार्टी कबजे वारे पंजाब दे किसे हलके तो नहीं पर पाकस्तानी लहौर्च मियो कॉलेज जड़ा नैशनल आर्ट्स कॉलेज है हूं उना देख प्रोफेसर तूं जे और ये जो जो मैं इस पार हूर जड़ी खोज कीती जैनल बना चाया जानना चाया ते इस गाल दी समझ आई के खालसा कॉलेज अमरत सारवी 1892 दे विच पाई राम सिंग ने डिजाइन कीता है और मैं जड़ी किताब दो जड़ी पाकस्तानी हस्पेंड वाइफ ने जड की 2006 दे विच मैं देख रहे हैं सी और उड़ा रिव्यू जड़े एक प्रफेसर खालसा कॉलेज अमरत सारवी ने किता हूने किया जी चार साल मैं उत्थे स्टूडेंट रहा है और फिर मैं उत्थे प्रफेसर भी रहा है पर मैं नूवी नहीं सी पता कि भी ये पाई राम स इन दा डिजाइन किती हुई खालसा कॉलेज अमरत सारवी बिल्डिंग है पर ऐसी उस वेर वे चार्ण तो पहला मैं एक अनॉलज करना चानना है कि भी यसी किस किसम दे वड़े हीरो ने और इंगलेंड दे विच जिते के उनना ने कुईन विक्टॉरिया दे लही उना दा आसबॉर्न हाउस ते विच इक स्पेशल कमरा उना दे रिक्वेस्ट दे डिजाइन किता जनू दरबार हाल के ने उनने इंगलेंड दे उना इंस्टिचूशन्स दे प्रफेसर स्टूडेंट हिस्टॉरियन्स ता जाके पाई राम सिंग दे ना दे एक्जिबिशनल आ रहे ने उना दे कमा नुसरा रहे ने और इस किसम दा जीनियस जिसने 15-16 साल दी उमर चीज़े ड़े वो अपना जादू दखाया है जिने उन तुसी ब्लेस्ट गिफ्टिड केंदे हूँ और कहाणी उना दा पेंड जनम उन दा रसूल पूर पेंड बटाड़े दे नेड़े हूए और जमें कहाणी है कि उस वेड़े डिस्टिक आमर साथ दा डेप्टी कमिशनर उस दी जड़ी बेगम जहाँ जैसनू मेम जड़ी है उदा जड़ा उप्यानों इस्तमाल कर दी सी ओ खराब हो गया और जिद करें कि अब यह ही है और उस वेड़े दे सारे जड़े एक्सपर्ट सी अवेलिबल लूना ने आके देखिया उनूर रिपेर ने सी कार सकते ते किसे ने उननु क्या कि जी इत्थे एक नेड़े पेंड़े रसूल पूर बटाड़े दे नेड़े भी उत्थे एक मुंड़े आया उनने देखिया और उनने और रिपेर करते तो उनने पाई राम सिंग दा सफर है इत्थों शुरू हुंदे और जदों आसी देख देए अभी किस लेवल दा कम उननना दा डिजाइन आर्किटेक्ट दा वासबार्न हाउस जो दरबार हाल हुए पंजाब यूनिवस्ट लखार हुए जड़ी उनना देविच जड़ी खासता ओरते म्यूजियम है आर्ट गैलरी लखार दी हुए खालसा कालेज अमरसार हुए और हूर बहुत सारे जड़े मेयो कालेज जमें में जिकर कीता है मैं वो सिस्टेमेडिकली उन्हों डिसकस करांगा है जे सो जो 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 सी देख देए हैं कि भी इस लेवल दा बंदा है वसी आज जड़ा चार उठदा है और ठेके दार सुर्जन सिंग दो देआने दा अकाली लीडर मर गया हुए उदे सलाना पोग दे अकाली लीडर आए तो दे मुंड़े ने कहा जी मेरे पे हो दे इच्छा सी के मेरी फोटो अजयाब कर सेंटल सिख म्यूजियम जो जरूर लगे तो हुनों उते बैठे की का ने कहा जी लादने एक आमदा हो कर देने के म्यूजियम जे जिदा कोई चार पैसे को दंदा है जिदा हाथ पेंदा है जाए नार को अकाली है नार सांज प्यार ली है उनों उना ने जड़ बैनते चाहिए दाते है जिस काम च इस लेवल दा बैन दा प्रोड्यूस कीता है जिस काम ने के जिस दे आर्किटेक्ट ने, जिदो डू़र लगे नों दा आर्किटेक्ट ने ने है जिदो मैं थोड़ा बहुत तो उसनों वेर वे, ना देख्या आडर बील्डिंग तो डे तक वो जड़ा है पाई राम सिंग इस लेवल दा जड़ा हो डिजाइन कर रहा है और इस लेवल दा उना दा कम है और इदे बारे एक बड़ा अच्छा आर्टिकल जड़ा है मैंनो लगया कि बहुत सारी जड़ी इन्फरमेशन है वो एक थाहते कठी मड़े आर्टिकल ता मैं पांचे जड़े ने वो डिफरेंट पीरिड्स चो कड़े जे सो ए सारी का शर्मा नादी किसे बीबी ने चंगी रीसर्च करके और उन्हें हेडिंग ये दता है कुईन्स इंडियन आर्किटेक्ट आर्किटेक्ट्रल जीनियस पाई राम सिंग रिमेंज ए फरगोटन मैन इ और चाहिए दा है इसी के इस किसम दा जड़ा ऑकेयन है उन्हों इंटरनेशनली हाईलाइट जड़ों सी सिक्कौम दियां पराप्तियां गुणा दी गाल कर दे हैं सिर्फ किसानी जां फौजी कामता नहीं हर फील्ड दे विच सिक्थाने किमे मर्ला मारी हैं गेराने उन्ह दा जड़ा जड़ा ओ लोगा मन्या है जा हुना नू अप्रिशेट कीता है और मैं देख देएं भी पाकस्तान दे विच लहौर दे विच जनिया इंस्टीचूशन जे एटिसन कॉलेज जले विच सारे जने चीफ राजे अमार आजे ना दे पुत्तर पढ़ दे सी जे उसन भी डिजाइन जड़ा उना ने कीता है और ओ अकनॉलेज भी कार दे ने तुसी किसे भी लहौर दा जड़ा थोड़ा बहुत जानू है वो दो नामान उकदे नहीं पूल दा ओ पाही राम सिंग ते सर गंगाराम ने सर गंगाराम दा ने किना वो एक बड़ा पिस्ट के समदा बंदा है और इना दे भी बहुत सारे जड़े उना ने डिजाइन कीते हैं उदे फैनेंस गंगाराम ने बहुत शारत खटी सी परुपकार दे फिर च्वी शायद जा मैं घलत ना हूँआ दे दिली च्वी सर गंगाराम हास्पिटल है लेकन पाकस्तान दे विच आज भी जड़ी सड़क उना दे ना आते है जा जो हास्पिटल लाहूर दे विच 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 उना ने बढ़ा है तो मैं ज्यादा वक्त ना लवाँ और ए आर्टिकल दे विची दी शुरुआत ही हुं दी है फर लांग पाई राम सिंग वस प्रिजूम तो बी लेंड मार्क क्रियेशन दा येर देट वेंट बाई मार्क्ट इस टेंथ डेथ सेंचरी नोट वन कोमेमरेशन ओन इधर साइड अफ दा बार्डर के दोना पंजाब बंच उना दा आर्ट जो उना ने दता है उस दा मजूद ने परूफ लेकं दोनों पास यां दो कोई ट्र होले सीन, सोड़ा साल दे पाई-राम सिंग, हाँ मास्टा। वेrai् occasions सोनी जॉइन दा लाहर स्कूल और कार्पन्टरी और ने ड़े अमेव स्कूल आफ आर्ड नव होसे ने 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 दानवाईर्ण कोमेमरें पास साइड जोन लूपोड किपलिंग, ये पइंटर औड स्कल्प तो सोड़े प्रिंसिपल भी रहे है और ओपेंटर ये वेंट आउं टो क्रियेट वट अर्किटेक्शनल मार्वल्स टुड़े उन्हें पाई राम सिंग ने की की क्रियेट की ता अर्किटेक्शनल डिजाइन खालसा कॉलज अमरत सर और दा लहौर म्यूजियम इस रेपुटेशन सप्रेड फॉर और वाइड फॉर और कुईन विक्टॉरिया तो इन्वाइट हिम तो डिजाइन इंडियन रूम इन वान आफ हर पैलिसेज के पाई राम सिंग दी शौरत नहीं फैली के इंग्रेंट दी राणी ने उन्हानू लंडन इन्वाइट कीता और उन्हें ने किया कि जड़ा मैं कार्बन आ रही है आस्पार्न वाड़ा उदे हस्पेंड नहीं डिजाइन कीता सी इदे जो तुसी एक अपना आर्किटेक्ट ने राड एक कमरा डिजाइन करो रूर होया और जो दर्बार हाल दे तो औरते जाने हैं जानता है उस दर्बार हाल दे विच पाई राम सेंग दे फोटो लगी हुई है कि पाई ये बंदा है उत्थों आया है और उन्हें एडिजाइन कीता है पर सानू खासता औरते असी से कौम जड़ा बड़ा सी क्रेडिट लेंदे हैं हर चीज दा सी इस किसम दे बंदे नू जड़ा उ भी नोन ऐस दर्बार रूम एट आस्पॉर्न हाउस दा यू के दा बिड़िश जैन्टरी दैन वर इन ओफ कुईन विक्टोरिया सीक्रेट इंडियन आर्किटेक्ट के इवन जड़ी सारी बिड़िश सुसाइटी सी उन्हों भी सी के भी ये कौन है ऐसा सीक्रेट आर्किट कुईन विक्टोरिया दा जन्हें इस किसम्दा डिजाइन किते हैं जे टोड़े तू विसितर्स एड़ आस्पॉर्न हाउस आर्टिकुलर्ली इंड़ मैं तैल्स माइकल हंटर कुरेटर अफ ऑस्पॉर्न इंग्लिश हरिटेज वे कुरेटर के रहे हैं अज वी सौसाल बी और अज़ श्रचिज अवार इन दोड़ेज इंगोर्हाइन पही रही को सबादर अच्छ्छ्ण कुछ्छ्ट इंग्ट की तूर्च्ट इन प्रव श्री थेज़ एग्ट ट्विससस्ग्ट इच्वित्ज दूच्ट मिश्टे टेट इस अन् Muller इंग्य वेह अणिग्ण गाज़ वन्हाईनि अव मिलटिंज इनौश अच्ट करीच, जी शौत के लिक्ताट било, इसकेड़ंग हैं औरी इसेधनि प्राशा राख था कर अब की अंड़, तर बौत थाल। पॉत сот the marketplace and start selling these super powerful drones to the public. Most companies are still charging up to $5,000 for these high-tech drones, because they know they can get away with it. But a drone company founded by two former Navy SEALs gained access to this patent, and are producing them at a price that's actually affordable for everyday Canadians. They call it the SkyQuad. Because it was built by former Navy SEALs, it's packed with cutting-edge technology like the Follow Me feature that lets you take amazing videos of yourself without using the controller. Its advanced GPS functionality means it can track your location within 3,000 feet, and return to you quickly when experiencing a weak signal, or when the battery is low. The collision detection function prevents any accidental damage or crashes, making this drone the toughest quadcopter ever produced. It's been really popular with the hiking and outdoor adventure crowd, which makes sense because this kind of device is perfect for taking on a hike up in the mountains. Thanks to the gimbal stabilizer, the camera can tilt in any direction to get the perfect shot. We've gotten tons of messages from people who like to use it to take beautiful pictures and videos on weekend trips and others who just love to fly it in their backyard. The SkyQuad is also perfect for your next vacation to capture stunning landscapes, explore the area, and immerse yourself in nature in the most unique way. John from Calgary went on a hiking trip with his girlfriend, and they had an epic trip. The best part about the whole trip was that he could capture precious moments with his new SkyQuad drone. What's really cool about these SkyQuad drones is that they have built-in altitude sensors, which allows you to remain stable while you hover to shoot extremely smooth footage. SkyQuad drone has a lot of cool features such as autopilot and 360 loops to make your video stand out. This drone is so sturdy you can even take it for a flight when there's level 6 wind outside. It's pretty crazy when you think about it. So anyway, let's talk about the price. These drones literally used to be sold for $5,000 for just a single drone. But thanks to this new Canadian company, the price of this drone is only $198. And if you click the button below right now, SkyQuad is offering a one-time only, 50% discount for first-time buyers. So you can get one of these military-grade drones for the super-low price of $99. SkyQuad drone comes with a 100% money-back guarantee. So, if you aren't satisfied for any reason at all, we'll give you a full refund, no questions asked. If you want to get this $5,000 foldable drone for a tiny fraction of the real price, click the button below right now and get your own SkyQuad drone with 50% off. I'm actually really excited about this. Someone's walking around town right now, and they have no idea that their life is about to be changed forever. Ma'am, excuse me. Can I have two minutes of your time? Oh, I'm late for work. Okay, if you give me two minutes, you'll never have to work again. Uh, yeah, right, no. Sorry. Okay, have a great day. Okay, this is going to be tougher than I thought. I'm an engineer, not a salesman, so maybe I need to change up the... Come on, man! Hey, thanks. You want one? I wish. Come here for a sec. All right. I don't really want to be on camera. Are you on TV or something? No, no, no. I own a small financial company, and this is just going to be on our website. Is that okay? Yeah, I guess so. Is that yours? It's all mine. Hey, what if I told you you could own one of these by the end of the month? I'd call the Madhouse to see if they lost a patient. Okay. I can barely afford rent. Let me buy you a beer, and we'll discuss it. What's your name? Jerry Price. Brandon, nice to meet you. Come on, come with me. All right, Jerry, so here we are. What I want to show you today is the Gemini app. This is the exact app that I used to amass over $25 million in the last two years, and we're here to set up an account for you. I'm a little bit skeptical, Brandon. I mean, this kind of feels like a sales pitch. No, not a sales pitch. I'm not here to sell you anything. Okay, let's do this. Here are the keys to my Lamborghini. Let's leave them right there. If you don't leave this pub within 30 minutes with at least $1,000 more money in your bank account, you can have my car. You're putting your money where your mouth is. Okay, let's do it. Okay, sounds good. I want to make this as transparent as possible. How much money do you currently have in your bank account? Um, I mean, I'm a little embarrassed to say, actually. I'd rather not. No need to be embarrassed, okay? We've all been there. In fact, most of the people watching this have all been in the exact same situation as you. Um, okay. Well, let me check. I have exactly $63.37, but my salary will come in early next week. All right. Do you mind if we show the camera? Yeah, no problem. All right. Can I have it for a sec? Yeah. Okay, so, let's go to the Gemini website. There you go. Okay. All right. So, right now you're in the members area, okay? So, go down here and fill in the details and register for your free account. Okay. All right. So, right now, Jerry is filling in a couple of details to set up his account. It doesn't take more than a minute or so. After he's done filling in his private details, we'll connect. All right, and done. Excellent. Now, in the background, Gemini 2 is setting up your account, and it's leaking the software to our trading platform as well as one of our vetted brokers. Seems like it's almost done. Should only take a couple of seconds. Done. Yep, all right. It's all done. So, what you have to do is verify your deposit. So, you opted to deposit $250, which is the minimum for the Gemini to trade with. As you can see, your balance inside the Gemini app is $250. Now, let's take care of a couple of settings. Auto trading algorithm, on. Okay. Currency is enabled. All right. Stocks, disabled. Okay. All right. Now, compound wins enabled. Compound wins means that whenever you win, your trade size gets larger, which literally means your balance will grow even faster. I highly recommend it. Okay. All right. You're all set, Jerry. Now, are you ready to start your new life? Hell yeah. Okay. So, all you need to do is hit the start auto trading button. Okay. If you press trade results, now you can see the trades being executed live. So, let's check back in a minute or two to see what happens. Okay. You know your car's on the line, right, Brandon? I have 100% trust in my software. All right. Okay. So, it's been about two minutes. Let's look back in on the app. Okay. If everything went all right, it should have taken a couple of trades already. Unbelievable. Look at that. So, your current profit is $245 on top of the $250 starting deposit. So, $245 in profit in a little over two minutes. Let's finish this pint. We'll check back in in 15 minutes. Put your phone down. All right. All right. Okay. In fact, let's withdraw some of the money right now so you can see it with your own two eyes. Due to the amount of money that we deal with on a day-to-day basis, we have an enterprise-level banking contract. That means we can transfer money to any bank in any country in a matter of minutes rather than days. And there is no need setting anything up in the app itself. All of your details are securely stored on the broker platform, just like all the other millionaires who trade on the same platform. It's a bit like when you withdraw money from your PayPal account and the money is in your account within a few seconds. So, if you could go to home, let's click Stop Auto Trading and then press Quick Withdrawal in the app right there. All right. All right. Now let's specify how much money you want to withdraw. Now we said $1,000, right? Yeah. Let's do $1,000. Okay. So fill in $1,000. Hit withdraw. Okay. As you can see, you're connecting to your broker first, then sending out the priority transfer to your bank account. Bank transfer successful. Now, does this mean that the app stops trading? I mean, I'd like to keep it going now. No, no. Don't worry. You can restart trading anytime you want with the money left in your account. But first, let's go for a walk. Your money should be there in about 10 to 15 minutes. Okay. All right. You want these? I do. Okay. So here we are. It's been about 15 minutes since we transferred the money. Would you mind looking at your bank account? No, not at all. And? What the? It's there, Brandon. This is incredible. My account is $1,063.37. I mean, that's $1,000 more than what I had in my account this morning. Now, would you like to go withdraw this money so that you can see it's actual spendable cash? Yeah. Let's do it. Let's go. Wow. Oh my gosh. This is incredible. I mean, I haven't had this much cash in my hand since I sold my car for cold hard cash. I got to give you some of this. No, no, no. I've got plenty of it and I'm making more every day. Wow. This is all yours. And this is going to go on forever? Yes, it will. And if you don't mind, I'd like to keep in touch because I'm sure the folks that are watching this would like to see your progress over the next couple of weeks. I'd love that man. I mean, I can't thank you enough for hooking me up with this software and it's like I'm dreaming. Welcome to your new life, buddy. All right. What was that? You bet. I'll see you in a month. All right. I'll be checking in with Jerry in about 30 days. That was about a month ago. Such a fun day. We have more of Jerry's progress later in this video. So keep watching. Now, you've seen how easy it is to set up the Gemini 2 software and start making profits. You're probably wondering how it all works. And most importantly, how can you get involved? And that's a great question. I will tell you exactly how you can get involved in just a second. But for now, let's talk about you. If you're watching this video, you probably aren't doing great financially. And there are a couple of reasons for that. Let me tell you this. It is not your fault. Here's why. You probably have been scammed, lied to, and been misled more times than you care to admit. And that's probably also why you lack confidence. You are too scared to take action on good opportunities. And the support from your friends and family has slowly went to zero. I've seen life on the other side. The side of successful people who wouldn't even think twice about spending $20,000 on a meal. And I can tell you for sure, the system is rigged against you. I'm here to give you the tools to a new life. The tools that will give you something far greater than any $30,000 watch or Lamborghini. Freedom. Freedom. The type of freedom where you are in charge. Where you decide who you listen to. Where you take your family on holiday. What kind of car you drive. And where you want to live. I'm going to help you achieve that. Just like I helped the people from our first beta group achieve the very same thing. But don't take my word for it. They will gladly tell you themselves. Now if you're anything like me, you're probably bursting with excitement right now ready to get started. And by all means, if you want to make sure you reserve your spot, go ahead and create your account right now. Fill in your email address and profits will be adding up in your account in just 10 minutes from now. You might be wondering, Brandon, how on earth did you come to build a trading app this powerful? That's a great question. Two years ago, I was working for my former employer in Silicon Valley. I worked on a project called the Alpha Code. What we were trying to achieve was a way to predict how much the search volume for a specific keyword on the search engine would be well into the future. In plain and simple terms, if 100 people search for the word Coca-Cola today on Google, we would be able to predict how many people would search for the same word at this time next week and next year. I dedicated three years of my life to finding this predictive algorithm until one day I found it. It was one of the happiest days of my life. I had accomplished what I had dedicated three years of hard work to achieve. My employer gave me a big thank you and shelved it away for future release and said, Now, go work on something else. I mean, they gave me a nice bonus and everything, but they did not understand the power of the algorithm I'd created. I just couldn't let it go. I knew that there were a ton of practical applications for this program. So in the evenings and weekends, I started perfecting and optimizing the algorithm. Thinking of other uses for it too. Then, an idea struck me. What if I could use this on the financial markets? The first day I tried it, it gave me a 90% return on my investment. I'll never forget that day. I hesitantly put $1,000 in my broker account to test how it would do. At the end of the day, I was nearly doubled in my money. That was insane, but I know I could do better. I recruited a few of my former colleagues and started building the Gemini One app. We launched it to a select group of friends and family early 2015. Every single one saw their account grow from just a few hundred dollars to thousands within a matter of days. Tens of thousands within a matter of weeks and hundreds of thousands within a matter of months. It was unreal. But again, I knew we could do better. More engineers joined our team of experts and now we've finally arrived at version 2 of the Gemini software. It's the most powerful predictive algorithm the world has ever seen. In fact, I've gotten multiple offers and the tens of millions of dollars to keep this program from reaching you today. But that's not going to happen. Think about it for a second. How would your life be different if you had access to this piece of software? Imagine you being free to do whatever you want. How people will look up to you. How you would feel giving your boss the so-called finger. That, to me, is worth way more than any money any corrupt bank could ever give me. I mean, look at Jerry. A guy I just randomly ran into on the street. We're going to go meet with him today. He started using the software last month. I will take you with me on that meeting. Why, let's go do? He also takes you while looking at what he can have in writing right now because he chose that I believe in Server Connor. That and again, it's the same thing as those of banks. It was the only thing that Matt Schwierke feels good. Then you're not able to act, but that is how it looks like. I think that you may like these things and that uh we are playing YouTube and David Font puna should be झाल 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 so you can see for yourself just how brilliant this piece of technology changed Jerry's life झाल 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 अईलाए है तुझ है यांग झार आफ में कई अए बार दोगानाे है ली अएपारी देड़ी है य कि अएफार अब में के अईलाएट है वार दोर दोरे है? अईलाए ये पार है है ये ये जिड़ता है? इसके लिए उन्हाज़ागा है व्याज़ का टिए दो टूब में कि अ वा उद़ यूतरी प्याट वी अच्वान है तो तो फिरू कि दोー बाधिया वार्टी है थे वार्टीए छोड़े हैं अजसिता हैं, सकते हैं, सकते होईगा हैं, जहोगतों क्या ड्रहा जावा हैं, जह आएगा उतों झाल्स कि और जो की और हुट जासाईगा हैं, जह रविवांगे जहांगेए कि प्कनारी क।रिख दृफलिग कर देखिए इत्थिस्टेशन, जह आखिए हैं, बड़ी होचसग when it presented itself so you deserve this thanks you're welcome gotta be a drink oh yes on the rocks blend live it there we go check out my pool hey who's that lady such a great guy every single person that was accepted into our beta group in 2015 is now a millionaire including Jerry let's hear from a couple of them now holy crap guys after just one week of using the Gemini app I've made thirty eight thousand seven hundred and sixty two dollars and forty two cents another week on my account balance was now at one hundred and forty four thousand eight hundred and twenty three dollars and 32 cents and now check this out after just one month my account balance is sitting at two hundred and ten thousand seven hundred and thirty three dollars and twelve cents and that's after I withdrew 65 K to buy this the sailboat of my dreams I've been making money ever since you guys simply rock thank you thank you hey guys full disclaimer I'm Brandon's cousin he gave me access to the beta version that he launched back in 2015 and I have been forever grateful to him for that moment within the first trade I was making money within the first week I know it was the real deal sorry the fact that I quit my job and I've never looked back with money like that coming into my account each week I can live life as it's supposed to be lived so I've gone from literally hating every aspect of my life to loving all of it so if you are presented with the opportunity to get yourself a copy to take my advice just go for it and I guarantee you're gonna love every second of it check out my new ride all thanks to you and the team at Gemini I know I've told you this hundred times before but I really can't thank you guys enough my life is changed beyond all recognition I really am living the dream now all while still making huge amounts of money from wherever I am in the world and now you are about to join the folks you just saw do you feel that if you have access to this powerful money-making tool it will help you achieve that financial freedom you desire okay listen I'm not gonna get all hyped up and get you all hyped up about what this is and how this can help you if you don't want it big deal there are hundreds of people who want nothing more than you closing this page however if you are sensible and you're at your computer watching this video you know that what I just showed you is the most foolproof and easy way to financial freedom you need to take action right now because if you don't someone else will snag your copy and you will miss out for good with that said here's what you need to do right away fill in your name and email in the box below this video once you've done that click the yellow button and you will be directed to the private members area well we will set up your account for you I will meet with you on that page with a fresh video and explain exactly how to set up your account get access to the software and start making profits go fill in your email address and hit the get access now button your life is not gonna change if you keep doing the same stuff you've been doing forever that is just not how the world works so either take action now or accept a life of scarcity and being told what to do by other people don't delay this fill in your details right now and I'll see you on the other side you you